Hare Krishna, Śrimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 3, Shlop No. 3 यस्यावयावसंस्थानै, कल्पितो लोक विस्तरह, तद्वे भगवतो रूपं, विशुद्धं सत्व मुर्जितं यस्यावयावसंस्थानै, कल्पितो लोक विस्तरह, तद्वे भगवतो रूपं, विशुद्धं सत्व मुर्जितं अनुवाद और तात्परिया, शिला प्रहुपात की द्वारा, शिला प्रहुपात की जय, अनुवाद ऐसा विश्वास किया जाता है, कि समस्ते ब्रह्मांड के ग्रह मंडल पुरुष के विरात शरीर में स्थित है किन्तु उन्हें सरजीत भौतिक अवयवो से कोई सरोकार नहीं होता उनका शरीर नित्या आध्यात्मिक अस्थित्वमय है, जिसकी कोई तुलना नहीं है तो भगवान का जो विरात शरीर है, इसी में ही समस्ते जो जगत है, वो समस्ते ब्रह्मांड ग्रह मंडल इसी में स्थित है तो इसलिए अताप्रमिश्ल प्रहपात बताते हैं कि पड़म सत्य के विरात रूप या विश्वरूप की जो धारना है ये विश्वरूप से नवदिक्षितों के लिए है, जो भक्ति में नए है और गुरु धारन करते हैं नए नए और जो अभी भग्वान के दिव्य रूप के बारे में सोचने के लिए अक्षम हैं तो ये विरात शरीर में वो भग्वान का अस्थितों का अनुभव कर सकते हैं अर्थात विरात रूप को देख कर यानि समस्तर जो ये जगत हम अंदल के सब कुछ भग्वान से उद्भूत हुआ है और भग्वान की ही शरीर में स्थित है इस प्रकार से उनके लिए रूप का अर्थ इस भौतिक जगत से संबध्ध कोई वस्तु है अतयव प्रारंब में भग्वान की शक्ती के विस्तार पर ध्यान एकाग्रा करने के लिए ब्रह्मा की विरोधी कलपना आविश्यक है क्योंकि भग्वान श्री कृष्ण और यानि जो परम शक्ती मान परम परुष्यत्य भग्वान श्री कृष्ण तो साकार है लेकिन कई लोग इसको सुचते हैं कि भग्वान को की निराकार है ताकि उस धारणा से मुक्त होने के लिए भी जो भक्त है और खासकर जो नएने भक्त है उनके लिए आविश्यक है कि वो भग्वान के विरात रूप को भी जानें कि यह सब कुछ जो है भग्वान के अंदर ही स्थित है और फिर भी भगवान का जो रूप है वो हमेशा अध्यात्मिक है भगवान महत्वत्व के रूप में अपने शक्ति का विस्तार करते हैं जिसमें सभी भौतिक अवयव सम्मिले थे भगवान का यह शक्ति है यह जो भौतिक जगत के परिचालना करती है महामाया तो वे भगवान के शक्ति है अध्ञात्में जगत की जो परचालना करती है योग माया वी कृष्णी की शक्ति का विस्तार है फरत सुर्ख भगवान के शक्ति तथाभगवान एक ही साथ भिन्न तथाभिन्न है अर्ठात जो भग्वान की माया शक्ती है, खास्तर बहिरंगा तो भग्वान से भिनना भी है, लेकर अभिनना भी है क्योंकि भग्वान की ही आज्या के अनुसार और भग्वान की अभीन होकर वो कादिय करते हैं इस तरह विराट रूप की अवधारना विशेश रूप से निरिविशेश वादियों के लिए भगवान के नित्य रूप से अभिन्ना है भगवान का ये नित्य रूप महत्वत्व की शृष्टी के पहले से विद्यमान रहता है और यहाँ पर इस बात पर बल दिया गया है कि भगवान का जो नित्य रूप है वो प्रकृति के तिनों गुणों से कोई प्रभावित नहीं होता है वो आध्यात्मिक और दिव्य है और भगवान का ये दिव्य रूप भगवान की अंतरंगर शक्ति से प्रकट होता है भले ही भगवान फौती जगत में अवतरीत होते हैं, भले ही वो रामचंद्रा का अवतार हो, या नरसिंह अवतार हो, या वामन अवतार हो, या कोई भी अवतार हो, वो हमेशा अध्यात्निक और दिव्य रहते हैं, भड़ी वो वरा अवतार हो सुकर रूप में, तो यही दि अत्त्त्व है वो तेसे भौतिक अवयव है। उसका किंचित मात्र भी स्पर्श नहीं होता है। सतिनोग्रुन या कोई दुषित चेत्वना कृष्ण को श्पर्श नहीं कर सकते है। यह निफ्रेंस है भगवान और बद्धा आत्मा में। श्लुक नम्बर चार पढ़ेंगे अभी पश्यंत्यदोरूपमदब्रचक्षुषा सहस्त्रपादोरूभूजाननाद्भुतं सहस्त्रमुर्धाश्रवनाक्षिनासिकं सहस्त्रमुल्यंबरकुंडलुल्लसा अनुवात अतात्पड़ियों श्लुक रवपात की द्वारा श्लुक रवपात की जाए अनुवात फक्तगर्ण अपने विमल पूर्ण नेत्रों से उस पुरुष के दिव्यरूप का दर्शन करते है जिसके हजारो हजार पाव, जंगाए, भुजाए तथा मुख है और सबके सब अद्रितिया है उस शरीर में हजारो सीड आखे, कान तथा नाख होते है वे हजारो मुकुटों तथा चमकते कुंडलों से अलंकृत है और मालाओं से सजाए गये है जिसे अरजुन ने भगवान के विरात रुप का जब दर्शन किया था तो अरजुन ने यही देखा कि विरात रुप में हजारो हजारो मुख है, आखे है, नाख है और जितना सर है उतना वो मुख को भी पहने हुए है, हजारो हाथ है, पैर है वो इस प्रकार से देखते हैं हम अपनी वर्तमान भौतिक इंद्रियों से दिव्य भगवान को रंचमात्र भी नहीं देख पाते हैं, या तक कि अरजुन को भी जो विरात रुप दिखाना था कृष्ण को, तो कृष्ण ने अरजुन को दिव्य चक्षू प्रदान किया था, तो हम सोचे कि हम अपने धरन आखों से भगवान को देख सके दिव्य भगवान को यह संभब नहीं है, हमारी वर्तमान इंद्रियों को भक्तिमन सेवा की प्रक्रिया द्वारा ठीक करने की आविश्यक्ता है, तबी भगवान स्वयम हमें दर्शन देते हैं, तो श्रुलपुण प्रदापात कहते है लोग इतना पडिशान रहते हैं कि भगवान का दर्शन कब होगा, कब होगा, हमें क्या करना चाहिए, हमें इस प्रकार कृष्ण की सेवा में निमगन रहना चाहिए, कि स्वयम भगवान हमें देखने आए, अर्था भगवान हमें स्वयम हमारे समने प्रकट हो जाए, दर् वह स्वयम दर्शन देने आते हैं तो वह बक्तेगर्ण जो हैं बहुत ही दिव्या पतपर होते हैं तो अगर हम अपने आखों से भगवार का दर्शन करना चाहते हैं तो इन आखों को पूरी तरह क्रिश्न की शेवा में लगा देना चाहिए आखों को भगवान, श्री कृष्णा और राधारानी की अर्चे विग्रह की दर्शन करने में, मंदिर में, या घर में भी जो भगवान के दर्शन होते हैं, फोटो में या विग्रह में और कान को भगवान की कथा श्रवन करने में, मुख को भगवान की गुनगान करने में, हाथों को भगवान की मंदिर जहाने बुहारने में, साफ करने में, भगवान की सिवा करने में और पाउ को भगवान की मंदिर तक जाने में धाम यातरा दि करने में भगवान की विंदावन, मतुड़ा जैसे कि जगनातपुरी, मायपुर आधिदर्शन करने में लगा दे तो क्या हो जाता है हमारा शरीर भली होतिक पदार्थ से बना हुआ है पर वो दिव्य हो जाता है इसका spiritualization हो जाता है आध्यात्मी की करण हो जाता है तो इसलिए आपने देखा होगा कि जो बड़े-बड़े सन्यासी होते है या बड़े गुरू होते है जो अपना पूरा जीवन भगवान शिक्रिष्ण की सेवा में लगा चुके हैं और प्रचार प्रसार करते हैं लोगों का अधार भी कर चुके हैं तो ऐसे महान दिव्य भक जो शरीर है उसको जलाया नहीं जाता उसका दाहसंसकार नहीं किया जाता इसके पीछे यही रीजन है क्योंकि पचास-पचास साल से जब वो पूर्णत या शुद्ध भक्ति में निमग्न है तो उनका सारे अंग उन्होंने कृष्ण की सेवा में लगा कर रखा था इसलिए सारे अंग जो है अध्यातमे की करन हो चुका है और इसलिए उसको जलाया नहीं जाता है समाधी दिया जाता है और फिर उस समाधी का अगर हम परिक्रमा करते हैं प्रणाम करते हैं ऐसे महान वैश्णव की समाधी के में बैठ कर माला जब करते हैं तो हमारी भी भक्ति में प समशान में जाएंगे तो नहाना पड़ेगा लेकिन अगर आप शुद्ध वरिष्णव की समाधी में जाते हैं तो पवित्र होते हैं यह दिफ्रेंस है तो यह हम अपने इंद्रियों को हम भक्तिमाय सेवा में लगाकर शुद्ध कर सकते हैं इसको ठीक करने की आपश्यक्ता ह तो भगवर्द गेता में पुष्टी की गई है कि शुद्ध भक्तिमाय सेवा द्वारा ही दिव्यरूप भगवान के दर्शन के जा सकते हैं और कोई अन्य उपाई नहीं है कि भगवान के दर्शन करें एक चुलिए हमारे प्रेम में भक्ति देखकर क्रिष्णा जब प्रस प्रेम करते हैं चैतना महा प्रभू ने भी जो सिक्षास्तक है उसका जो अन्तीम श्लोख है अथ्वाश्लो उसमें कहते हैं अश्रिशवा पादरताम पिनस्तुमा मदर्शना मर्महताम करो तुवा यथा तथा थावा विदधा तुलंपटो मत प्रान ना थस्तुसा एवन पर अर्था मुझे आप भले ही कृष्णा मुझे कार आलिंगन करें या मुझे दर्शन ना देकर मर्महत करें आप जो चाहें वो कर सकते हैं पर मेरे प्राननात आप ही रहेंगे इस तरह का भाव होता है शुद्धतम भक्तो का तो हमें इस भाव को कल्टिवेट करना है और इस वावना से हम भगवान को प्राप तिकर सकते हैं इस तरह तो हम देखते हैं कि इस तरह बेदों में भी पुष्टी हुई है कि केबल भक्ती ही मनुष्य को भगवान की और ले जा सकती है और केबल भक्ती से भगवान प्रकट होते है प्रिष्णा भागवत गिता में भी कहते हैं भक्तिया मामा भी ज hilar और Quinn को जान लेंगे करशन का दरशन कर लेंगे पालेंगे ने ब्रभक्ति के द्वारा ले केवल्य भक्ति अनेन भक्ति केवल कृस्छनं ऐसा वक्ति प्रिष्ण के प्रिश्ण के प्रति और परव शुत्तम भगवान है इस बात को जानकर जो भक्ती होती है तो ब्रहंब भक्तों के रिदे में कृष्णा के प्रती इतना प्रेम है कि उनकी आखों में वो प्रेम छलता है उनकी आखे कई बार भर आता है गला रुढ हो जाता है कृष्णा के प्रती जो प्रेम है तो वो अंजन है वो भक्ति रुपी अंजन है आखों का ऐसे आखे बहुत सुंदर ल दिव्य रूप की जानकारी ऐसे वेक्ति उसे प्राप्त करनी होती है जिन्हाने भक्ति के अंजन से रंजित आंखों से उनका धर्शन किया है तो हमें ऐसा नहीं कि हम किसी को भी भगवायान के बारे पुछ लेते हैं कई बार हम भक्ति में जुड़े हैं तो क्या होता है नेने हैं तो हम अरोसी, परोसी, फ्रेंड, सबसे पुछ लेते हैं हमें उनसे पूछना चाहिए जो अल्रेदी भक्ति में लगा हुआ है हम किसी से भी भक्ति के बारे पुछेंगे या भगवान के बारे पुछेंगे तो कोई विरुद्ध बाते कहे देंगे सास्ट्र विरुद्ध और उससे हम प्रभावित हो जाएंगे तो अब भक्ति में कभी भी प्रगति नहीं कर सकते हैं या कोई ऐसे वेक्ति से पूछें जो खुदी भक्ति में नया है खुदी confused है, खुदी के अन्दर confidence नहीं है, conviction नहीं है द्रिर्ता नहीं है और ठागवान को नहीं समझते नहीं जानते हैं तो वो भी हमें गलत रास्ता दिखा सकते, वल्ले वो कितना सुंदर कथा करें, कितना इंप्रेसिव उनका प्रस्थनलेटी हो, हमें किसके पास जाना चाहिए, हमें कृष्णे से भी प्राथना करना चाहिए, कि मुझे ऐसा गुरु प्रदान करें, जो प्रामानिक रनागत होना चाहिए, तब हमें भगवान प्राप्त हो सकते हैं, और भगवान के दिव्यिम्यू के जानकारी भी हमें प्राप्त हो सकता है, तो इस भौतिक जगत में भी हम बश्टू को सदा अपने आंखों से नहीं देखते हैं, कभी-कभी हम उन लोगों के अनुभव से जिनने उन्हें पहले से देखा है या कुछ काम किया है या इसे वर एग्जामपल आप भारत बासी है और भारत से बाहर कही भी नहीं गए और कोई आपका जो चाचा है या फ्रेंड है वो अमेरिका से आये है तो आप उनको पुछते है कि उसका अनुभव क्या है उसमें रहन भारत जैसा है तो कहीं चीज़े हम अपने आखों से तो नहीं देखते है लेकिन हम पुछते है और अनुभव से जानकारी लेते है तो ऐसा ही है यहां पे जैसे कि ऐसा मतलब यहां पे तो भगवान को दर्शन करने के लिए बहुत बड़ी यग्गता चाहिए कोई अगर भ यहां पुछते है जो भगवान के सेवा में दिरंतर लगे हुए है और लक्षन क्या है उनके भगवान के प्रति प्रेम होने का कि 24 गंटा वह पहला की भगवान की भक्ति में लगा रहता है हम लोग कैसे है सब्तो गुणि, रजो गुणि तो बता चलता है कि हम जब अकेले में होते हैं तो हम कौन सा कारिय करते हैं जैसे फर एक्जामपल अगर हम तमोगुणी है तो अखेले हैं ओ थैंक गॉड़ आप बैस फोंजिट सॉफ्टर देते हैं और सू जाते बारे गंटे के लिए तो यह तमोगुण का है या कोई अगर रजोगुणी है तो सुचेंगे अब मैं कुछ खड़ा वीडियो देखूंगा या किसी जो है जैसे बॉइद है तो गर्ल को बुला लिया तो ऐसे स्ली पुरुष का अकर्शन का इंज्यत रिप्ति करेंगे और ऐसा होता है या कोई वीडियो देख लेंगे जो उनके मन में रजोगुन पेदा करते हैं या स भगवान के अलिये से कुछ जो भी लेक्शर सोगरा सुनते हैं तो अकेले रहने पर हमें खुद को जज़ कर सकते हैं कि हम कैसे हैं या हमारा मन कितना डर्टी है वो भी हम देख सकते हैं कि जब भी कोई सिटुएशन होता है हम उसको कितना नेगटिवली देखते हैं या अपने में खिचरी पका पका के कुछ भी सोचेगा और फिर हमें भी चैन से नहीं बैठने देगा क्योंकि हम मन तो हैं तो हम स्वयम आत्मा हैं तो इसलिए यह ज़रूरी है कि हम जो अनुभवी व्यक्ति हैं भक्ति में उनसे हम सिखें यदि दुन्यवी बस्टू के अनु अनुभवी भक्ति का जिवन के लिए बहुत आविश्रिक है कि हम एक अनुभवी भक्त का शरनागत हो अतायवक एवल धरियत अथा दृर्टा से ही परम सत्य संबंदि दिव्य विशय तो उनके वीवित रूपों के संबंद में अनुभुती प्राप्त की जा सकती है नवद इक्षितों के लिए वे स्वरूफ विहिं हैं किनुद दक्षसेवघ के ज़िए दिव्य रूप से युगत होते है तो धरिय होना झाल हमारे अंदर दृृता होना चेहिए भगवान की सेमा में दृता star है लगे रह ना चीह है तो इस प्रकार हम जो है भगवान के भक् करिमें उत्तक्тов विश्वास ही हें रहे हैं सब्सक्राइब करें ayam